हेलो बच्चों, कैसे हो? बच्चों आज हम 1,3 dithiane डिस्कस करते हैं, ठीक है, यानी कि इसकी preparation करते हैं, ठीक है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर हम एल्डिहाइड की रिएक्शन 1,3 प्रोपेन डाइथायोल के साथ करते हैं तो 1,3 dithiane बनता है, ठीक है। तो आइए देखते हैं। एल्डिहाइड हम एस टी एल्डिहाइड लेंगे, ठीक है। ये हमारे पास एसिटी एल्डिहाइड है। उसके बाद ये हमारे पास 1,3 प्रोपेन डाइथायोल है, ठीक है। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, आपको पता ही है। इसको भी हम ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पे एल्डिहाइड लिया है। एल्डिहाइड कौन सा लिया है? एस टी एल्डिहाइड, ठीक है। उसके बाद इसकी रिएक्शन हम किससे करा रहे हैं? 1,3 प्रोपेन डाइथायोल, ठीक है। तो आइए देखते हैं क्या होता है। यहाँ से क्या होगा, इसका हाइड्रोजन, इसका ऑक्सीजन, इसका हाइड्रोजन, यानी कि ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन और ये ऑक्सीजन निकल जाएगा। हम कह सकते हैं कि वाटर यहाँ से निकल जाएगा और हमारे पास कुछ ऐसा स्ट्रक्चर बनेगा, ठीक है। तो इसको कहते हैं हम 1,3 dithiane, ठीक है। अगर हम इसकी रिएक्शन बुटाइल लिथियम के साथ करते हैं, ठीक है, ये बेस है, ठीक है, इसकी रिएक्शन जब हम इस बेस के साथ करते हैं तो ये इसको डी प्रोटोनेट करेगी, ठीक है। यहाँ यानी कि ये हाइड्रोजन यहाँ से निकल जाएगा तो हमारे पास एक आयन बनेगा, ठीक है। तो क्या, कौन सा आयन बनेगा, आइए देखते हैं।
ये आयन बनेगा, ठीक है। इसका नाम है dithiane एनाइन, ठीक है बच्चों। मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, जब हम एल्डिहाइड की रिएक्शन 1,3 प्रोपेन डाइथायोल के साथ करते हैं, ठीक है, तो हमारे पास 1,3 dithiane बनता है, ठीक है। इसकी रिएक्शन फर्दर हम किसी बेस के साथ करते हैं, स्ट्रॉन्ग बेस, जैसे ये हमारे पास ब्यूटाइल लिथियम है, तो हमारे पास dithiane एनाइन बनता है, ठीक है। ये बेस 1,3 dithiane को डी प्रोटोनेट करता है, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास ये स्ट्रक्चर जो बनता है ये स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल का काम करता है, ठीक है। जब एल्डिहाइड 1,3 dithiane में कन्वर्ट हो जाता है तो ये प्रोटेक्ट करता है कार्बोनाइल ग्रुप को, ठीक है, और इंक्रीज़ करता है एसिडिटी हाइड्रोजन एटम की, ठीक है। मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, जब एल्डिहाइड 1,3 dithiane में कन्वर्ट हो जाता है तो ये कार्बोनाइल ग्रुप को प्रोटेक्ट करता है और हाइड्रोजन एटम की एसिडिटी इंक्रीज़ करता है, ठीक है। अब ये आयन dithiane आयन, डाईथायोएसिटल एनाइन भी कह सकते हो आप इसको, ये फंक्शन करता है एसाइल एनाइन इक्विवेलेंट्स, ठीक है। ये एसाइल एनाइन इक्विवेलेंट्स फंक्शन करता है, ठीक है बच्चों। जब एल्डिहाइड 1,3 dithiane में कन्वर्ट हो जाता है तो कार्बोनाइल ग्रुप इसमें प्रोटेक्ट हो जाता है, ठीक है। इसके बाद हाइड्रोजन एटम की एसिडिटी इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। Dithiane आयन एनाइन यानी कि डाइथायो एसिटाइल एनाइन फंक्शन करता है एसाइल एनाइन इक्विवेलेंट्स, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, the conversion of an aldehyde into 1,3 dithiene protects carbonyl group, okay, and increases acidity of hydrogen atoms, ठीक है। फिर उसके बाद the dithioacetyl anion functions like N acyl anion equivalents. ठीक है बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये सब क्लियर हो गया होगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, इजाज़त दीजिए, नमस्कार।